हलो दोस्तो नमस्कार निसा मैजिक किचन में आपका स्वागत है आज हम बेशन की बहुत ही लाजवाब रेस्पी सेयर करने जा रहे हैं इसे आप बेशन की कतली भी कहते हैं यहां बनाने में बहुत ही आसान है से पहले हम बेशन कब हो त्यार कर लेंगे एक कटोरी बेशन में हमने एक चम्मच छल दी आदा चमच लालमिश पाउडर आदा चमच गरम मसाना अदा चमच धनिया पाउडर लद्रग लेसुं का पेच साधन नमक डालके तेन कटोरी पानी डाल दिया है हमने है अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से मिक्स कर लेंगे एक कटाही me हमने एक चम्मस छेल गरम कर लिया हैं अब हमारा रिष्ण ताग जिट्शन देपर इंगे को ताइन को मिश्च्र की साईता से लगाता अब हम इसको एक थाली में तेल से ग्रिस कर लेंगे, बेसन के गोल को चमच की सहायता से थाली में फैला लेंगे इस तरह से, जब तक यह हमारा बेसन का गोल सेट हो रहा है, हम इसके ग्रे भी बना लेंगे, देखें वे कडाई हमारी करम हो चुके, हमने तो चमच तेल डाल द हम वेशन की कतली को कट कर लेंगे इस तरह से चाकु की मदस से देखिया कितनी सॉफ्ट और मुलायम कतली कट के आई है वेशन के आप हमारा ये पेश्ट भून चुका है इस स्टेज पेश में हम एक चमच हल्दी आदा चमच लालमिश पाउडर आदा चमच धनिया पाउडर आदा चमच गरम मसाला डालके अच्छे से कल्चुल की सहाइ़ता से मिक्स कर लेंगे अब हम गयस का ओफ कर देंगे इस स्टेज पर चाहिता से आप चलाते रहें देखिये इस तरह से हमारे गिवी पख चिकील है अब इस स्टेज पेस में हम दो गिलास पानी एड़ कर देंगे इसको कल्चुन की साहता से चलाते रहे सौदा नुसार नमक अब इसको ठक्का से कबर कर दीजिए इसको हमें दो मिनट तक पकाना है दो मिनट हो चुके हैं अब इसको हमें कल्चुन से एक बार चला देंगे इस तरह से फिर हमने जो बेसन की कतली कट की इसको एक एक करके ग्रेवी में डाल देंगे इस तरह से फिर इसको हमें एक मिनट के लिए धक्का से कबर कर देंगे 1 मिनुट से जाद हमें इसे नहीं पकाना है नहीं तो बेसन फूलता है, हमारी कतली फूल जाएगी अब इसमें हम 20 कटी धन्यय की पत्ती डाल देंगे हमारी बेसन की कतली की सबजी बनके तयार है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, सेयर, सुस्क्राइब करें वेल आइकोन को दवाना ना भूले धन्यवाद